इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pradil 150 Tablet एक ऐसी दवा है जिसका इस्तेमाल हृदय की धड़कन में अनियमितता यानी कि एरिथमिया यानी कि असामान्य हृदय गति के इलाज के लिए किया जाता है। यह हृदय में असामान्य इलेक्ट्रिकल सिग्नल को ब्लॉक करके सामान्य हार्ट रिदम को रिस्टोर करता है। यह धड़कन को नियमित और स्थिर बनाए रखने में मदद करता है। Pradil 150 Tablet को डॉक्टर की सलाह के अनुसार नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। इसे खाने के साथ और एक तय समय पर लिया जाना चाहिए। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक से बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि ऐसा करना आपकी स्थिति और भी खराब कर सकता है। इस दवा का इस्तेमाल करते समय आपके डॉक्टर के साथ नियमित फॉलो अप की सलाह दी जाती है। It may cause side effects like dizziness, headache, blurred vision, nausea, constipation and fatigue in some patients. इस दवा का इस्तेमाल करने के दौरान आपके डॉक्टर आपको किडनी फंक्शन की नियमित निगरानी रखने की सलाह दे सकते हैं। हो सकता है यह दवा कुछ लोगों के लिए उचित न हो। अगर आपको लिवर या किडनी से जुड़ी कोई बीमारी है तो आपको डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। अपने डॉक्टर को नियमित रूप से इस्तेमाल करने वाले अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताएं। यह दवा आमतौर पर गर्भावस्था या स्तनपान के दौरान नहीं ली जाती है, इसलिए इसे लेने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से परामर्श लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।